मुझे पहले से ही आर्मी की यूनिफॉर्म बहुत पसंद थी, तो फाउंडेशन में CLC में आ गया था। तो इलेवेंथ में ही मैंने मन बना लिया था कि मैथ्स में बहुत स्ट्रॉन्ग बनना है। वो क्या होता है, दो वर्ड होते हैं, Dedication एंड हार्ड वर्किंग। जो बंदा डेडिकेटेड होता है ना, वो तो एम को पक्का पूरा कर लेता है। हार्ड वर्किंग ज़्यादा करोगे तो जल्दी हो जाएगा। मैंने NDA की प्रिपरेशन क्यों शुरू की, क्योंकि वो एक मूव हो जाता है ना कि आपको पता है आप प्रिपरेशन क्यों कर रहे हो, तो आप स्ट्रेटजी बनाने में ईजी हो जाती है। तो सर एक बार टेंथ क्लास में मुझे पहले से ही आर्मी की यूनिफॉर्म बहुत पसंद थी, तो एक बार टेंथ क्लास में वो होता ही है कि क्या करना है इलेवेंथ में, तो मोटो क्या है आपका पढ़ने का। तो एक बार मेरे पापा जी मेरे पास आए, उन्होंने मेरे से एक बात शेयर की, देख बेटा, अ, तो हमारी फैमिली पूरी मिलिट्री बैकग्राउंड से है, मेरे मामा, मेरे चाचा जी, ताऊ वगैरह सब मिलिट्री बैकग्राउंड से। पापा भी अब now is a veteran, अभी जस्ट एक डेढ़ महीने पहले रिटायरमेंट आए वो। तो उन्होंने मेरे पास आके एक बात की, देख बेटा हमारे सभी भी जो फैमिली में दे आर फ्रॉम जेशु, मतलब जूनियर कमीशन ऑफिसर से वो होते हैं, मतलब कि, अ, मैं सीधे मैं उनको जी डी बोलते हैं उसको। तो वो एज अ सैनिक से रिकमेंडेड हुए थे और हमारे पूरे गांव में भी कोई एक डायरेक्टली रिकमेंडेड ऑफिसर नहीं था। तो मेरे पापा ने मेरे से बात की कि बेटा ना हमारी कोई फैमिली में ना पूरे गांव में। अ, उन्होंने मेरे से एक मैन-, नाम मेंशन किया था कि, अ, कमांडर राजपाल, हमारे गांव में एक लौते कमांडर है, but he was not only directly recommended from S S B. तो मेरे पापा ने बोला मुझसे कि मैं चाहता हूँ कि तू एक लौता बने और ये जो, जो मूव है शुरू करे तू, ये ऑफिसर बनने की, वो हमारे फैमिली से तू करे। तो सर उधर से एक मूव शुरू हो जाता है। तो इलेवेंथ में मैं, अ, ढूंढ ही रहा था कि किस कहाँ पे प्रिपरेशन करूँ। तो सर मेरे फ्रेंड ने मेरे को सजेस्ट किया, और लास्ट टाइम जैसे सर कह फाउंडेशन से बहुत हेल्प मिलती है, तो फाउंडेशन में CLC में आ गया था। तो एक शुरुआत एक मिथ थी क्लास में, इसका मैथमेटिक्स अच्छा नहीं है, so he will not able to qualify the examination of NDA। तो इलेवेंथ में ही मैंने मन बना लिया था कि मैथ्स में बहुत स्ट्रॉन्ग बनना है। तो इलेवेंथ में मैंने मैथ्स पढ़नी शुरू कर दी। So I was not even much aware about all the topics of G A T also, so I started to know about more thing about it also. तो मैथमेटिक्स से मैंने शुरुआत की थी। तो मैं क्या करता था, मैथमेटिक्स पढ़ता था। तो बहुत बार क्या होता है, आप मैथमेटिक्स क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाते हो उस टाइम पे, ऑब्वियसली सी बात है, मोरल तो डाउन होता है, ये हर बच्चे का होता है। तो बेसिकली क्या हुआ, तो तब भी ऐसा कुछ सिचुएशन मेरे साथ आती थी, तो मैं जी ए टी लेके बैठ जाता था कि जी ए टी में ऐसा कुछ बचता नहीं है कि आप, कि आपका मोरल डाउन हो जाए, उसमें सब कुछ पढ़ने का ही होता है। तो मेरी स्ट्रेटजी यही थी कि मैथ्स पे ज़्यादा फोकस रखना है, और तभी भी आपको फील हो यार अभी क्वेश्चंस नहीं हो रहे हैं, so you can move forward to the G A T portion. तो जी ए टी पोर्शन में क्या होता है, आप उसमें कुछ आपको साइंस पोर्शन तो अपने पास टीचर्स इतने अच्छे हैं, NEET JEE के टीचर्स भी अपन को पढ़ा रहे हैं, तो टीचर्स तो बहुत अच्छे हैं, आपको खुद को मेहनत करनी पड़ेगी। वो क्या होता है, दो वर्ड होते हैं, Dedication एंड हार्ड वर्किंग। जो बंदा डेडिकेटेड होता है ना, वो तो एम को पक्का पूरा कर लेता है। अब बात हार्ड वर्किंग पर आ जाती है। Dedication आप एम को पक्का पूरा करोगे, पर हार्ड वर्किंग क्या होता है, आप कितनी जल्दी पूरा करोगे। हार्ड वर्किंग ज़्यादा करोगे तो जल्दी हो जाएगा। अब क्या है, इस बार कई बच्चों का नहीं हुआ, वो somewhere it depends on hard working, आप और करोगे तो जल्दी हो जाएगा। अगर आप डेडिकेटेड हो तो वेट करना है, अभी ये नहीं कि मोरल डाउन करके बैठ जाना है। तो the most strategy behind it, you just have to be hard working, dedicated. और यार ऐसा है ना कि अगर मन में बना ले फौजी की ड्रेस पहनी यार वो, तो फिर अपने आप ही एक वो बन जाता है ना कि हाँ यार ये तो हो ही जाएगा।
तो वो है, आपके फैमिली फैमिली पूरा सपोर्ट करती है, टीचर्स भी पूरा सपोर्ट करते हैं, तो अब आप खुद ही बचते हो कि जिसको सब कुछ करना पड़ेगा। सो, बस मेरे को यही कहना था, स्ट्रेटजी कुछ नहीं होती, अगर आपके मन में कि बनना है तो बन जाओगे, इसमें कोई इशू वाली बात नहीं है। So just be always be motivated. आपको टीचर्स इतने अच्छे मिले हैं, they are also the mentor of yours. So that's all I want to say. Thank you so much.